जय श्री राम प्रिय भक्तों, ऐसे व्यक्ति को इस पूरे ब्रह्मांड में कोई भी हरा नहीं सकता, वह जो चाहे प्राप्त कर सकता है। ये ज्ञान भगवान शिव ने दिया है और ये दुनिया का गुप्त और महाशक्तिशाली ज्ञान है। भगवान शिव कहते हैं कि जब एक करोड़ बल निष्फल हो जाते हैं तब भी ऐसा व्यक्ति सबसे आगे रहता है। अर्थात भले ही एक करोड़ हर प्रकार के बल निष्फल हो जाएं, लेकिन ऐसा व्यक्ति का बल कभी निष्फल नहीं होता। ऐसा व्यक्ति इस लोक में और परलोक में या अन्य किसी भी लोक में सदा शक्तिशाली होता है। एक मनुष्य के पास दस, सौ, दस हजार, एक लाख अथवा एक राजा के बराबर बल होता है। सौ यज्ञ करने वाले इंद्र का बल करोड़ गुना होता है, लेकिन ऐसे व्यक्ति का बल इंद्र के बल के तुल्य नहीं होता। तो कैसा व्यक्ति है वो जान लेते हैं। देखिए, जो व्यक्ति एकाग्रचित्त होकर तीनों नाड़ियों के संगम स्थल यानी कि आज्ञा चक्र पर ध्यान करता है तो उसे अभीष्ट सिद्धियां प्राप्त हो जाती हैं, उसे महालाभ होता है और उसे ईश्वरत्व की प्राप्ति होती है और वह सर्वत्र सफल होता है, सर्वत्र। यहाँ तक कि ऐसे व्यक्ति का मृत्यु भी कुछ नहीं बिगाड़ सकती, मृत्यु भी। ऐसा व्यक्ति हर जगह पूजनीय होता है, पूजनीय। लेकिन ध्यान रहे, एकाग्रचित्त शब्द का प्रयोग किया गया है। एकाग्रचित्त मतलब जिस समय आप ध्यान करें, आपके आज्ञा चक्र यानी कि तीसरे नेत्र पर जो दोनों भौहों के बीच में होता है, जहाँ माताएं बहनें बिंदी लगाती हैं वहाँ, तो उस समय आपके मन में अन्य विचार नहीं होना चाहिए। ये एक दिन में नहीं होगा, ये अभ्यास से होगा। अब एकाग्रचित्त करने का हम तरीका बता देते हैं। डायरेक्ट लोग गलती करते हैं कि वो आज्ञा चक्र पर ध्यान लगाने बैठ जाते हैं, तो अगर आपका ध्यान नहीं लगता, लग ही नहीं सकता डायरेक्ट, तो आपके नाम जप में कमी है। तो नाम जप करें। कैसे नाम जप करें? श्वासों से नाम जप करें, यानी कि श्वासों का ध्यान करें, अपना मन श्वासों पर टिका दें और आज्ञा चक्र पर मन की आंखों से देखते रहें, तो मन आपका श्वासों पर रहेगा। श्वासों में स्वयं शिव विराजमान है, तो शिव से आप जुड़े हुए हो अन्य किसी का ध्यान नहीं, आपको परमात्मा का ही ध्यान कर रहे हो आप, तो आपका मन एकाग्रचित समझा जाएगा। अगर आप ऐसा करने में सफल हो जाते हो और प्रतिदिन अभ्यास करते हो, क्योंकि एक दिन हज़ार रुपये कमा लिए या लाख कमा लिए या करोड़ भी कमा लिए तो वो खर्च होंगे जब तक नया नहीं कमाओगे। तो नया आपको मिला मिलाते रहना पड़ेगा, यानी प्रतिदिन अभ्यास करते रहना पड़ेगा, तभी आपको अमृतत्व की, ईश्वरत्व की प्राप्ति होगी और आपको दुनिया में कोई भी हरा नहीं सकेगा। आप पूजनीय होगे, आप देवतुलनीय होगे, आपकी करोड़ों व्यक्तियों में गिनती होगी। ऐसे व्यक्ति अगर आप हो तो आप बहुत ही सौभाग्यशाली व्यक्ति हो। जय श्री राम।